Hello everyone, this is Avinash Mishra and you are watching my gardening YouTube channel wow gardening. दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ dieffenbachia की Winter Care. इस प्लांट को विंटर्स में कैसे आप है लॉन्ग टाइम तक अपने प्लांट्स के कलेक्शन में बचा कर रख सकते हैं। वैसे तो ये काफ़ी हार्डी प्लांट होता है, बट, uh, कुछ ऐसे रीजंस होते हैं जिस कारण से आपका जो है प्लांट धीरे धीरे करके ख़राब होने लगता है और डाई कंडीशन में जाने लगता है। जैसे कि आप अपने सामने अभी देख पा रहे हैं, मैं आपके साथ इसकी जो है वीडियो काफ़ी बार शेयर कर चुका हूँ। रेनी सीज़न में भी बताई थी आपको और समर केयर भी बताया हूँ। तो उस टाइम आप देखोगे कि इस प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी चल रही थी और ग्रोथ तो अभी भी दोस्तों इसकी काफ़ी अच्छी चल रही है, बट इसमें ऐसी कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। अगर आपने अपने घर पे इसे लगाया है तो वो आपके साथ ना हो, क्योंकि मैं इसे किसी न किसी तरीके से तो ट्रीट कर लूँगा, बट अगर आपके घर पर होती तो फिर आपको काफ़ी प्रॉब्लम जाननी पड़ती है, प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है और आपको समझ में नहीं आता है कि उस सिचुएशन में उस टाइम में आप करें तो करें क्या। तो आज मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जिसको आप फॉलो करके अपने प्लांट्स की केयर जो है अच्छे तरीके से कर सकते हैं और उस प्लांट की जो हेल्थ है उसको मेंटेन रख सकते हैं। चलिए जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इसकी वाटरिंग कंडीशन की, तो वाटरिंग कंडीशन आपको ऐसी रखनी है, सब आपको ऐसा लगे कि आपकी जो टॉप सरफेस है सॉइल की वो एकदम से ड्राई हो चुकी है, then उसके बाद ही आप इसमें जो है थोड़ा सा वाटरिंग कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि इसमें मैंने है काफ़ी दिनों से दोस्तों इसमें वाटरिंग नहीं की है। उसके दो रीज़न है। सबसे पहला तो ये कि जब वो विंटर्स का टाइम चलता रहता है तो उस बार प्लांट्स को बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है वाटरिंग की बार बार से। जैसे समर्स के अकॉर्डिंग अगर आप कंपेयर करें तो उस टाइम ज़्यादा जल्दी जल्दी से जो है प्लांट्स को पानी देना पड़ता है दो बार दिन में, और इस टाइम जो है बिल्कुल जो दोस्तों जस्ट अपोजिट हो जाता है, क्योंकि इसकी जो सॉइल होती है ऑलरेडी वेट रहती है हमेशा, क्योंकि जो फॉग बनती है और जो ऊपर उसमें ओस बन के गिरती दोस्तों, तो ऑलरेडी ऊपर से दोस्तों ये वेट रहता है पूरा। तो इस कारण से आपको जो इसमें बार बार वाटरिंग नहीं करनी पड़ती है। दूसरी बात, आपको जो है देख के वाटरिंग भी इसमें करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ओवर वाटरिंग कर देंगे तो इस प्लांट्स की बहुत जल्दी से दोस्तों रूट रॉट होने लग जाती है। तो उस चीज़ से आप थोड़ा सा देख कर अपने प्लांट्स पर बचिएगा, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी ज़्यादा वाटरिंग करेंगे तो प्लांट्स के ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। दूसरी बात मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि अगर आपने प्लास्टिक पे पॉट पे लगाया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरा भी ये प्लास्टिक का पॉट है, तो इसमें बहुत जल्दी से दोस्तों जो है ये आपकी सॉइल ड्राई नहीं होती है। एक चीज़ का भी बहुत ध्यान रखिएगा, आप जैसे कंपेयरली आप सीमेंट के पॉट पे लगा लेंगे या फिर और किसी टेराकोटा के, तो उसमें जल्दी से जो आपकी सॉइल है वो ड्राई हो जाती है। आ, मतलब अभी जैसे आप कंपेयर करोगे विंटर्स में तो उसमें भी काफ़ी जल्दी से ड्राई तो नहीं होती, पर अगर मैं इसके कंपेयर करूं, अगर उसकी दो दिन में हो रही है तो इसकी चार दिन में आ, इस प्लास्टिक के पॉट की जो है सॉइल है ड्राई होगी। तो इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और बीच बीच में आप पंद्रह से बीस दिन या एक महीने में गुड़ाई करते रहिएगा, तो आपके प्लांट्स की जो ओवरऑल हेल्थ है वो काफ़ी अच्छी तरीके से चलती रहेगी।
नेक्स्ट मैं बात करूँ दोस्तों इसकी शावरिंग की, तो देखिए जैसे मैं आपको काफ़ी बार बता चुका हूँ, अभी विंटर्स केयर वीडियोस में भी आपको बताया हूँ कि आप प्लांट्स को इस समय नहलाना बंद कर दीजिए किसी भी आप चीज़ से, जैसे ऊपर से पानी डाल देते हैं तो देखिए आपको यहाँ पे बिल्कुल एग्जांपल मैं दिखा रहा हूँ कि ये ऊपर से पानी डालने का नतीजा ये हुआ है दोस्तों कि ये ऊपर से दोस्तों धीरे धीरे करके गलने लग गई। अब ठंड के टाइम में दोस्तों ये पूरा टाइम ओपन एरिया पर रहते हैं तो उस कारण से इनको ठंड भी लगती है। तो हो सकता है काफ़ी सारे ऐसे रीजन्स होते हैं जो प्लांट्स उस कंडीशन पर नहीं सर्वाइव कर पाते हैं अच्छे तरीके से। और दूसरी बात क्या होती है कि dieffenbachia दोस्तों ये जो इसकी पत्तियां होती हैं काफ़ी बड़ी होती हैं, जाइंट लीव्स का प्लांट होता है ये, तो इस कारण से जब हम इसमें वाटरिंग करते हैं तो ये ऊपर ही दोस्तों इसकी जो लीव्स में वाटर स्टोर रह जाता है, यानी कि ऐसे बैलेंस करके रखता है, तो इसका पानी नीचे नहीं गिरता है। इस कारण से दोस्तों जो है ये पानी इधर स्टोर रह जाता है और धीरे धीरे करके जो इसकी पत्तियाँ हैं गलने लग जाती हैं। तो अगर आप इस तरह कर रहे हैं तो अपने प्लांट्स को बचाने के लिए अभी आप उसको वाटरिंग ऊपर से उसे नहलाना बंद कर दीजिए तो प्लांट्स आपका अच्छी कंडीशन में चला जाएगा। और अभी आप यहाँ पे एग्जांपल के लिए देख सकते हैं कि आप ऊपर के जो देखेंगे थोड़ा सा आपको इसके पत्ते ख़राब दिखेंगे, बट अगर आप नीचे कंपेयर करें तो आपको पत्ते इसके अच्छे दिख रहे हैं। क्योंकि इसमें दो रीज़न हो गया। सबसे पहला ये कि मैंने जब इसे दोस्तों तभी किया था, जैसे मैं आपको बताता भी हूँ कि अगर आपको करना ही है, बहुत ज़्यादा आपके गंदे हो गए हैं लीव्स, तो आप इसे कॉटन के कपड़े से दोस्तों इसको साफ़ कर सकते हैं, या तो आप उसमें तभी वाटरिंग कीजिए ऊपर से पत्तों में जब तेज़ सनलाइट हो। तो उस दिन भी जब तेज़ सनलाइट थी जब मैंने इसमें किया था, बट उसके बाद दोस्तों अचानक से आप जानते तो हैं वेदर कैसे चेंज होता है, फिर पूरे दिन तक दोस्तों धूप ही नहीं आई, तो इसमें पानी ऐसे लगातार रह गया और मैं इस पर ध्यान नहीं दे पाया। और फिर रात में दोस्तों इसमें फॉग भी पड़ने के कारण से ये डे बाय डे ऐसी कंडीशन में चल चलता गया। तो ये दोस्तों काफ़ी सारी प्रॉब्लम हो जाती है प्लांट्स देखने के लिए। बट एक चीज़ है दोस्तों कि आपको प्लांट्स में ऐसी जब कंडीशन आती है तो उसी सिचुएशन में आपको सीखने के लिए मिलता है। आप घबराएं नहीं और आराम से अपने प्लांट की केयर करें तो आसानी से आपका जो है ये भी सीज़न प्लांट क्रॉस कर देगा। जैसे मैं आपको बताता रहता हूँ पॉइंट टू पॉइंट टिप्स, आप उसको फॉलो करते रहेंगे तो प्लांट्स में आपकी अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिलती रहेगी। नेक्स्ट मैं बात करूँ दोस्तों लाइटिंग कंडीशन की, तो इस समय दोस्तों आपको वैसे भी मालूम है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है सनलाइट कंडीशन अगर आप इसे प्रोवाइड कराएंगे, लाइटिंग ऐसे एरिया पे रखेंगे जहाँ पे सुबह की सनलाइट मिलती है प्लांट्स को। अब जैसे कि मैं आपको वीडियो अभी शूट कर रहा हूँ तो अभी 9 से 10 बजे है और सुबह की दोस्तों इसमें काफ़ी अच्छी और लाइट जो है सनलाइट पड़ रही है। तो इसी तरह की जो लाइटिंग कंडीशन है प्लांट्स को काफ़ी अच्छी लगती है। जब ज़्यादा तेज़ सनलाइट हो जाती है तो ये इंडोर कहे जाने वाले प्लांट हैं, तो फिर ये उस तरह की लाइटिंग को एक्सेप्ट नहीं करते हैं अपने अंदर। दूसरी बात क्या होता है कि वो उनमें बर्निंग की प्रॉब्लम आने लगती है। वैसे तो ये काफ़ी अच्छा हीट टॉलरेंट प्लांट होता है, बट फिर इसकी जो लीव्स होती हैं ना वो येलोइश पड़ने लगती हैं, तो इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। वैसे इस समय तो रेयरली धूप देखने के लिए मिलती है, पर जब भी आती है तो आप ऐसी जगह उसको प्लेस कीजिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए लाइटिंग के थ्रू, क्योंकि अच्छी तरीके से जब ये लीव्स बनाएगा तभी इसकी ब्यूटीफुल नेस ऐसे निकल कर आएगी। नेक्स्ट बात आती है दोस्तों फर्टिलाइजेशन की। तो इस समय तो मैं अगर शेयर करूँ आपके साथ तो मैंने बिल्कुल भी फर्टिलाइजेशन को नहीं किया है, किसी भी तरह मैं इनको छेड़ता भी नहीं हूँ। इवन यहाँ तक कि मैंने अभी इसमें गुड़ाई भी नहीं की है, काफ़ी दिनों से हो गया है। तो अभी मैं इसमें बीच में गुड़ाई तो करूँगा, बट इसकी थोड़ा सा रूट्स के आप दूर गुड़ाई कीजिएगा तो ये अच्छे तरीके से चलेगा। एरिएशन हो जाता है रूट्स के, आप जब गुड़ाई कर देते हैं तो नीचे तक ऑक्सीजन जाती है तो प्लांट्स काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो करता है। दूसरी बात, मैंने इसमें फर्टिलाइज़र किसी भी तरह का नहीं डाला है, इसमें मैं मार्च के बाद ही डालूंगा क्योंकि ये already slow releasing slow grow plant होता है और इसमें अभी भी फर्टिलाइज़र मैं डाल दूंगा तो कोई मतलब भी नहीं है, क्योंकि विंटर्स में इतनी अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिलती नहीं है। तो अभी ये मेरा तरीका है, अगर आप डालना चाहते हैं तो इसमें आप अभी के टाइम पे वर्मी कंपोस्ट या तो काउडंग कंपोस्ट बेस्ट रहेगा, थोड़ा सा वार्मीनेस होता है इस कंपोस्ट में, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं अगर बात करूँ प्रूनिंग वगैरह की, तो आप बिल्कुल भी इस समय दोस्तों कटिंग प्रूनिंग कुछ भी मत किया करिए। जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ विंटर प्लांट्स केयर की वीडियोस पे पूरा बताया आपको कि क्या करना है क्या चीज़ नहीं करना है, तो आप पूरे टिप्स फॉलो कर सकते हैं, वो जाके आप देख सकते हैं, वीडियो आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट पे। तो आप जैसे कि अभी ये सब है ना आपके पत्ते, तो ये डिफोलिएट ऐसे आप इसको हटा सकते हो, ऐसे निकाल सकते हो या किसी सीज़र या किसी टूल की हेल्प से गार्डनिंग, तो ये सब आप कर सकते हो। थोड़ा बहुत कटिंग, जैसे अब ये आपको शेप अच्छा नहीं लग रहा तो यहाँ से आप इसे कटिंग करके अलग कर सकते हो। बट अगर आप चाहो कि इसको आपको प्रोपेगेट करना है प्रॉपरली, पूरा इसको प्रून करना है बीच से, तो इस टाइम बिल्कुल मत कीजिए, आपका एक तो प्लांट भी ख़राब हो जाएगा और प्लांट आपका लगेगा भी नहीं, तो ये कंडीशन आ जाती है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आप ऐसे करते रहेंगे तो आपका प्लांट काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ करता रहेगा। एक लास्ट इन्फॉर्मेशन दोस्तों जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आपके में ऐसे पेस्ट का वगैरह अटैक होता है तो आप या तो फंगस वगैरह लग जाती है, जैसे कई बार क्या होता है कि रूट्स गलने लग जाती हैं ओवर वाटरिंग के कारण, तो आप उसमें क्या कीजिएगा कि थोड़ा सा जो कॉन्टैक्ट फंजीसाइड आता है बेविस्टीन या साफ वगैरह का, तो आप उसको थोड़ा सा पानी में लिक्विड बना के चारों तरफ से इसमें डाल दीजिएगा, या तो आपके पास जो इंजेक्शन या सिरिंज होती हैं आप उसके थ्रू भी इसको आसानी से डाल सकते हैं चारों तरफ। तो उसमें क्या होता है, एक तरह का जो फंगस होता है दोस्तों वो पानी से मिलकर दोस्तों खाने लग जाता है रूट्स को, और धीरे धीरे जो आप देखोगे कि काफ़ी सारे काफ़ी बार अडेनियम में मैंने आपको दिखाया अडेनियम गलने लग जाता है, तो वही दोस्तों इस प्लांट्स में भी वही प्रॉब्लम आती है। अगर ऐसा होता है तो आप थोड़ा सा जब गुड़ाई करते हैं उस टाइम में इसमें कॉन्टैक्ट फंजीसाइड डाल देंगे तो प्लांट भी आपका ईजिली बचा रहेगा और अच्छी तरीके से ग्रो करता रहेगा। तो दोस्तों आज की वीडियोज़ में बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो आपको पता है आपको करना है लाइक, वीडियोस को कर देना है शेयर और चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियोस पर किसी एक नए टॉपिक के साथ, नए प्लांट केयर के साथ। तब तक के लिए दोस्तों take care of yourself and good bye, happy gardening.